हलो दोस्तो स्वागत है SM Repairing में दोस्तो आज हमारे पास आया है ITL का फोन इसमें पासवर्ड लोग लगा है तो आज हम पासवर्ड लोग रीड करके अनलोक करने वाले हैं तो वीडियो लास तक जरूर देखिए और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर किजीगा तो चलिये हम पहले मीराकल को ईपन कर लेते हैं मीराकल उपन करने के बाद आपको दो सेटिंग कर लेना है, तो पहले नंबर पर है कि आपको रिप्रेस्ट कर लेना है यहां से RD Unlock पे ओके करके आपको SPD सेलेक्ट करके स्टार्ट कर देना स्टार्ट करने के बाद आपको बूट की को दवाए रखना और USB के कनेक्ट करते हैं यह देखे फ्रेंड मेरा कल में लोडिंग लेने लगा तो लोडिंग लेने के बाद इस फॉन का पासवर्ड शो कर जाएगा जो भी पासवर्ड इस फॉन में लगा हूँ फ्रेंड यह देखे फ्रेंड इसमें तीन पासवर्ड लगा है तो हम आपको सामने में ही मोबाइल को Unlock करके दिखाने बाले हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए गा तो पहले हम मोबाइल को ओन कर लेते हैं फ्रेंड यह देखे फ्रेंड पहले हम इसको USB को Disconnect कर देते हैं और बैटरी को खोल करके फिर से लगा देते हैं फ्रेंड बैटरी खोल करके लगाने के बाद आप पावर one करके Unlock करते हैं फ्रेंड यह बहुत ही Simple Trick है फ्रेंड आप किसी भी आई टेलफॉन को इसी ट्रिक से आप Unlock कर सकते हैं तो यह देखे फ्रेंड हम पहले उपर वाला पासबट डालते हैं यह तो skin lock है फिर भी ट्राय कर देते हैं फिर एक आपके सामने, यह आपके सामने लाइप प्रूप है, तो यह देखिये फिरेंड हम पे लिए, इसमें पासवर्ड डाल करके आपको दिखाते हैं, यह पासवर्ड सही है या गलत, तो आपको डालना है जीरो तिर्पल वन तो हम जीरो दबा करें के तिर्पल वन को दबाते हैं इसके बाद हम आपको दुसरा पासवर्ट डाल करके दिखाने वाले हैं फ्रेंड यह देखे फ्रेंड यह गलत पासवर्ट बता रहा है अब हम नीचे वाले 1, 2, 3, 4 को तबाह करके ओके करते हैं फ्रेंड ये देखे फ्रेंड फोन अन्लॉक हो चुका है तो फ्रेंड आप हम आपको इस लोक को पर्मानेंटली वाफ कैसे करते हैं तो आपको सेटिंग में जाना होगा चेटिंग से आपको इस लोक को बंद कर देना है फ्रेंड बंद करने के बाद 3, 4 को आपको ओके कर देना है ये देखे फ्रेंड ओफ हो चुका है तो हम आपको ओफ करके मुबाइल को वन करके दिखा रहे हैं कि लोक तूटा है या नहीं तो ये देखे फ्रेंड फोन ओन हो र आकल क्रेक डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे चैनल में डाउनलोड करने के लिए एक वीडियो बनाया है वहां से जा करके डाउनलोड कर सकते हैं